नमस्कार, नौवें महीने में आपका बच्चादानी खुल रहा है या खुल चुका है, हम इसके बारे में कैसे पता करें? तो सबसे पहले मैं आपको बधाई देना चाहती हूँ जिनका नौवां महीना लग गया है। अब बात करते हैं कि नौवें महीने में जब आप आते हैं तो आपको हर तरह के symptoms या लक्षण देखने को मिलते हैं जो कि दिखने भी ज़रूरी होते हैं, और हर गर्भवती महिलाओं को नौ महीने में जो लक्षण नज़र आते हैं उसके बारे में जानकारी होना ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे में सतर्कता आपके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अगर आपको लक्षण के बारे में जानकारी होगी तो डेफिनेटली आप टाइम से डॉक्टर के पास जा सकते हैं और आपकी जो डिलीवरी है बहुत सेफ हाथों में हो सकती है। तो आइए चलते हैं, पहले लक्षण के बारे में जानते हैं कि ये कौन से मेन लक्षण से हम 100% sure हो जाएं कि हमारा जो बच्चादानी है वो अब खुलने लगा है और डिलीवरी हमारी जल्द ही होने वाली है। तो जो पहला लक्षण है वो है यूरिन का बार बार जाना। जी हाँ, अगर आपको हर पाँच पाँच मिनट या हर दस दस मिनट में आपको यूरिन आ रहा है और रुक भी नहीं रहा किसी भी प्रकार से, तो आप समझ जाइए कि आपका जो cervix है वो खुलने लगा है। दूसरा जो मेन लक्षण है वो है म्यूकस डिस्चार्ज होना। जी हाँ, म्यूकस डिस्चार्ज को हम वाइट डिस्चार्ज के नाम से जानते हैं। ये जो डिस्चार्ज होता है काफ़ी ज़्यादा थिक और बलगम की तरह मोटा होता है और ये हल्का गुलाबी कलर का भी हो सकता है, पीले कलर का भी हो सकता है, सफ़ेद कलर का भी हो सकता है। तो अगर आपको ये डिस्चार्ज देखने को मिल रहे हैं तो आप sure हो जाएं कि आपका बच्चादानी का जो मुंह है वो खुलने लगा है। अगला जो मेन लक्षण है आपके पेल्विक एरिया का भारी होना। जी हाँ, पेल्विक एरिया मतलब पेट के निचला हिस्सा जो आपको बहुत ज़्यादा भारी लगेगा। ये इसलिए होता है फ्रेंड्स कि जब बच्चा हेड ऑन के पोजीशन ले लेता है, नीचे सर और ऊपर पैर के पोजीशन में आ जाता है, तो ऐसे में क्या है कि सर का पूरा प्रेशर वो cervix पे बनाता है, जिसकी वजह से आपका जो cervix है वो धीरे धीरे खुलने लग जाता है, डाइल्यूट होने लग जाता है। तो आपका भी पेल्विक एरिया काफ़ी ज़्यादा आपको हैवी फील होने लगा है, भारी फील होने लगा है, तो आप समझ जाइए कि आपका जो बच्चादानी है वो खुल रहा है और normal delivery अब आपकी हो जानी है। अगला जो मेन लक्षण है, ऐसे टाइम में आपको क्रैम्प्स और कॉन्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा आएगा। जी हाँ, अगर आपको क्रैम्प्स और कॉन्ट्रैक्शन यानी संकुचन ज़्यादा आ रहे हैं नौवें महीने में, जो कि पीरियड्स जैसे ही होते हैं, तो आप समझ जाइए कि आपके जो बच्चादानी का मुंह है वो खुलने को आ रहा है। वैसे गाइस यहाँ पे एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो पेन होता है वो रुक रुक करके आता है, जिसको हम फॉल्स labour pain के नाम से जानते हैं। धीरे धीरे अगर आपको दिन में पाँच से छः बार आ रहा है तो आप समझ जाइए कि आपका जो बच्चादानी है वो खुलने वाला है और ये पेन धीरे धीरे लेबर पेन में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे आपकी डिलीवरी होती है। लास्ट जो हमारा मेन लक्षण है, ऐसे टाइम पे आपको ब्लीडिंग और स्पॉटिंग की समस्या सबसे ज़्यादा होती है। जब आपका नौवां महीना लगता है और अगर आपको ब्लीडिंग या स्पॉटिंग की दिक्कत दिख रही है तो ये लक्षण बताता है कि आपका जो cervix है वो खुलने लगा है। तो ऐसे टाइम में भी आपको डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि जब cervix खुलता है तो ऑब्वियस है कि आपकी जो normal delivery के जो चांस हैं वो बढ़ने लग जाते हैं। फ्रेंड्स, ये रहे थे मेन लक्षण जिससे आप एकदम कंफर्म हो सकते हैं कि अगर ये चीज़ें आपके साथ हो रही है, जितने लक्षण मैंने आपको बताए हैं ये चीज़ आपको मिल रही है, आप डेफिनेटली डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं और अपनी जो डिलीवरी है एकदम अच्छे से सेफ से करवाएं, ताकि आपको और आपके बच्चों को किसी तरह की कोई भी दिक्कत ना हो। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तब तक बने रहिए चैनल पे। नमस्कार।